हेलो एब्रिवान वेलकम तू साइंस थिंक इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं मल्टिप्लिकेशन ऑप मेट्रिक्स बाया स्केलर को यह है मल्टिप्लिकेशन ऑफ मेट्रिक्स बायो cköles स्केलर क्या मतलव सिंप्ली एक नंबर किक्शी भी नंबर की मेट्रिकक्स में ले रहे हैं मैट्रिक्स मेंट मुठीलाइक नुक्ट्रिक्स ले रहे हैं उस matrix के अंदर हम numbers ले लते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और 9, हमने सबसे simplest matrix ले ली है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो अभी तक जितना मैंने अगर आपने मेरी videos देखी हैं, तो हमने उसमें सीख लिया है, कि हम इसके अंदर rows कैसे देखते हैं, ये हो गई row number 1, ये हो गई row number 2, ये हो गई 3, तो इसके अंदर rows कितनी हो गई है, 3 तो row हो गई है, अब column कितने है, ये है C1, ये है C2, और ये है C3, तो column भी कितने हो गई, 3, और हम ये देख चुके हैं, कि row into column कर देते हैं, यानि कि 3 into 3 कर देंगे, तो ये ही हमारा क्या होता है, order और matrix, order को कैसे लिखते हैं, matrix के पर, तो जो इसका order है, वो क्या है, 3 by 3, अब इसको अगर हम multiplication कर देते हैं, यानि कि 3 into 3 क्या होता है, 9, तो इसके अंदर क्या है, 9 elements, तो इस matrix का, जो order है, वो है 3 by 3, इसके अंदर 9 elements है, elements क्या होते हैं, basically number है, तो number आप देख लो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, तो 9 number है, इस matrix के अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम इसके multiplication कर रहे हैं, किसी भी scalar का, scalar मतलब इनी के जैसा एक number, जो इस matrix में multiply होगा, तो हम वो देखते हैं, कैसे करना है, तो हमारे पास में ये matrix है, A, तो हम माल लेते हैं, कि जो हमें scalar multiply करना है, जो भी number है हमारा, वो हमारा है K, So, K is a scalar, तो यहाँ पर जो ये scalar की बात हो रही है, ये scalar हम क्या मान रहे है, K, आगे हम K की जगा को ये number लेंगे, तो अभी हम क्या ले रहे है, K, तो हम K की multiplication कर रहे हैं, इस matrix में, A क्या है, matrix है, तो K into A, यानि इस matrix का हम multiply कर रहे हैं with K, तो A क्या है, matrix है, तो A की जगा पर र तो K हो जाएगा, into 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और 9, इस तरीके से हम लिखेंगे, अभी हमने multiplication नहीं किया है, अभी हमने सिर्फ क्या दिखा है, कि हम K को इस matrix से multiply कर रहे हैं, अब हम इस कदर multiplication कर देंगे, तो ये कैसे लिखा जाएगा, जिस भी number का, हम किसी matrix के अंदर multiply कर देते हैं, तो ये क्या है, multiplication, तो इस matrix में क्या है, सारे elements है, तो हर एक element से इसका multiplication होगा, क्योंकि हम इस matrix से multiply कर रहे हैं, और matrix बना किस से है, इन सारे elements से मिलगे बना है, तो हम इन सबसे ही इसको multiply कर देंगे, तो यानि कि, K into K into हो जाएगा, सब जगा, इस तरीगे से, तो हम simply इसको क्या लिख सकते हैं, K1, K2, K3, K4, K5, K6, K7, K8 और K9, अबर माल लो, या पर कोई number होता है, इस K की जगा पर, तब कैसे लिख ज़ते हैं, हम माल ले देंगे, हमारे पास में जो K number है, that is 2, तो यानि कि, हम 2 वो scalar है, जिससे हम इस matrix को multiply कर रहे हैं, तो हम 2 से इस पूरी matrix को multiply कर देते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, 2 into 1, 2 into 2, 2 into 3, ऐसे 2 into 4, 2 into 5, 2 into 6, 2 into 7, 2 into 8 और 2 into 9, यानि कि, हर number उस scalar से multiply हो जाएगा, तो पूरी matrix multiply हो गई, अगर हम इसको multiply कर देते हैं, तो ये आगे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 और 18, तो हमारे पास में ये matrix आ गई, अगर हम उस scalar के जगा पर 2 number को ले लेते हैं, अब हम कोई और number लेते हैं, तो अब हम माल लेते हैं कि हमारे पास में जो matrix है, that is 3, 1, 1.5, root 5, 7, minus 3, and 2, 0, 5, तो इसका आप order देख सकते हो, 3 by 3 है matrix का, इसका हमें use नहीं है, पर हम कट चुके हैं, इसलिए में बार बार इसको बता लिए, तो अब हमें क्या करना है, अगर आपके बास में A है matrix है, और आपको find करना है 3 A, तो 3 A का मतलब है 3 into A, तो यानि कि A जो matrix है, उसमें आपको 3 को multiply करना है, 3 यहाँ पर क्या हो गया, scalar हो गया, scalar मतलब number, तो 3 into A करना है, तो सबसे बहले कैसे लिखेंगे, सबसे बहले लिखेंगे 3, अब A क्या है, matrix है, तो इस matrix को यहाँ पर रख दो, matrix क्या है, 3, 1, 1.5, root 5, 7, minus 3, और 2, 0, 5, अब simply आपको क्या करना है, अब यह 3 पूरी matrix से multiply हो रहा है, matrix इन number से मिलके बना है, तो हर एक number से इस number का multiply होगा, तो इस 3 को हर एक number के साथ में multiply रख देते हैं, तो यह हो जाएगा 3 into 3, 3 into 1, अब आएगा 3 into 1.5, अब ऐसे ही नीचे वाली रो में भी होगा, अब यह हो जाएगा 3 into root 5, 3 into 7, 3 into minus 3, 3 into 2, 3 into 0, और 3 into 5, simply आपको हर एक number दे साथ में इस number का multiplication करना है, और इनको simply multiply कर दो, वही आपका answer है, अब आप इसमें लिख सकते हो, इसका जो answer आएगा, 3, 3s are 9, 3, 1s are 3, 3 into 1.5 is 4.5, यह जाएगा 3 root 5, यह जाएगा 21, यह जाएगा minus 9, 6, 0, और 15, तो यह आपको हो गया इसमें answer, इस तरीके से आप scalar को multiply करते हो, कितनी भी y की आपको matrix दे रखे हो, चाहे 3 by 2 की हो, 2 by 3 की हो, 1 by 3 की हो, उसमें आपको simply उस number को multiply करना है, और multiply करने के बाद, हार एक element के साथ में multiply कर दोगे, उसके बाद में जो आपके पास matrix आएगे वही आपका answer होगा. तो इस तरीके से खरते हैं, multiplication of a matrix by a scalar. अब हम देख लेते हैं negative of a matrix. negative of a matrix, तो इसको हम जो denote करते हैं, वो हम करते हैं, minus a से, a इस हमारी matrix जो है, negative का मदलब क्या होता है, minus, तो यहां भी यह लगा दिया, minus sign, यानिकि negative of a matrix, a जो हो matrix है, उसका हमने क्या कर दिया है, negative कर दिया है, अब इसका मतलब क्या है, वो देख लेते हैं, सबसे simplest matrix ले लेते हैं, 1, 2, 3, 4, माल लेते हैं, यह हमारी matrix है, जो की a है, 1, 2, 3, 4, अब इसका हमें क्या लेना है, negative, negative मतलब माइनस sin से हमें से multiply करना है तो यानि कि इसका मतलब क्या हो गया हमें minus of A करना है तो यानि कि मैं कह सकते हूँ कि minus लिखा है तो यानि कि minus 1 लिख सकते हम उसको उससे कुछ परक नहीं पड़ेगा हमें सिर्फ क्या चाहिए minus sin चाहिए तो हम क्या गया रहे है कि इस A मेत्रिक्स को हम minus 1 से अगर multiply कर दें तो यानि कि हम उसका negative ले रहे matrix का तो अगर हम इस A मेत्रिक्स का negative लेना चाहते हैं तो हम यह गरेंगे इसको minus 1 से multiply कर देते हैं तो यह जाएगा 1, 2, 3 और 4 तो इसमें अगर हम minus 1 से multiply कर दते हैं तो यह क्या हो जाएगा minus 1, यह क्या हो जाएगा minus 2, यह जाएगा minus 3 और यह जाएगा minus 4 तो यानि कि हम simply उस minus sign को अंदर multiply गर रहा है उस matrix में तो हम इस minus sign को अंदर ले जाएगे तो minus 1, minus 2, minus 3 और minus 4 आएगा अगर इसमें plus की जगा अब हम इस वाली मेट्रिक्स में देख लेते हैं, अब माली जा हमारे पास में मेट्रिक्स है, धाट इस माइनस 1, 0, माइनस 5 मौट लेने का मतलब है, माइनस 2 मेट्रिक्स के आगे, तो हम सिंप्ली कर रहे हैं, minus 1 से multiply कर देंगे, तो क्या आएगा, minus a is equal to, minus minus क्या हो जाता है, plus, तो यह हो गया 1, यह हो जाएगा, 0, minus minus plus, तो आएगा, plus का 5, और minus plus minus हो जाता है, तो यह हो जाता है, तो simply आप इसमें देख सकते हो, negative लेने का मतलब क्या होता है, कि जो भी इंदर number जिस plus या minus में present है, उसका आपको उल्डा कर देना है, अगर वो minus में है, तो वो plus का हो जाएगा, अगर वो plus का है, तो वो minus का हो जाएगा, तो simply आपको sign change करना है, बस, तो negative हो मेत्रिक्स में है, आपको जो भी matrix नहीं है, उसका negative लेना है, तो मतलब उसका sign change क तो हम scalar multiplication देख चुके हैं, अब हम उसके questions देख लेते हैं, किस सरीके से करेंगे, तो हम उसके questions लेख देते हैं, तो अब आपके पास में जो matrix है, that is a equals to this and b equals to this, a ये matrix है, b ये matrix है, आपको निकालना क्या है, आपको find गरना है, 2 a minus b, ये निकालना है आपको, तो इसका मतलब क्या है, 2 क्या है, scalar है, कोई भी number है, तो 2 को multiply करना है, इस a matrix में, फिर minus करना है, b matrix है, तो subtraction addition तो हम देखी चुके हैं, अभी हमने scalar multiplication देखा है, तो पहले हम सको क्या करेंगे, multiply करेंगे, then उसको minus कर देंगे, b matrix है, तो सबसे प अब एक जगा पर क्या रख दो, इस matrix को, तो इस आएगा 2 into this matrix, 1, 2, 3, 2, 3, 1, अब ये 2 जो number है, ये इस matrix से multiply कर रहे है, matrix अज नमबर से योग नहीं है, तो हर एक number को हम उससे multiply कर देंगे, तो इस 2 को multiply कर देंगे, 1, 2, 3, 2, 3, 1, सबसे multiply करना है, ये हो जाएगा, 2 into 1, 2 into 2, 2 into 3, जो जाएगा 2 into 2, 2 into 3, 2 into 1, ये हमारे पास में आएगा, अब आप से multiply का multiplication कर सकते हो, जो जाएगा 2, जो जाएगा 4, जो जाएगा 6, 4, 6 और 2, तो जो हमारे पास 2, एक जो value आई है, वो है, 2, 4, 6, 4, 6, 2, अब इस वाली matrix में से minus कर दूर ये वाली matrix, बी matrix, तो हम कैसे करेंगे, अब ये हमारे पास है, 2, 4, 6, 4, 6, 2, तो अब हम फिर से लिखेंगे, 2, A, जो की अब हमें पता है क्या matrix है, minus B, तो 2, A की value यहाँ पे रख देते है matrix की, वो क्या है, 2, 4, 6, 4, 6, 2, अब minus sign है, तो minus sign लगा देते हैं, अब क्या है, B matrix, वो ये रही, तो ये हो गया 3, minus 1, 3, minus 1, 0, और 2, अब simply आपको क्या अगर ने, plus minus करना है, और कुछ नहीं करना है, इसमें, जो number यहाँ पे present है, उसको subtract करना है, इधर वाले से, इस तरीके से, तो उनको minus कर देते हैं, तो युजाएगा 2 minus 3 is minus 1, 4 minus minus 1, तो minus minus के हो जाएगा plus, तो युजाएगा 4 plus 1, 6 minus 3 is 3, युजाएगा 4 minus minus 1 is 4 plus 1, 6 minus 0 is 6, 2 minus 2 is 0, आप इंको plus कर दो, वहीं आपका answer है, which is equals to minus 1, 5, 5, 6, 0, 3, यह आपका answer है, तो इस तरीके से, आप पहले scalar को multiply करोगे, फिर उसमें से इस matrix को minus करोगे, अब उसको plus minus करके आज सिधा answer निकाल सकते हो, तो आप देख सकते हो, उसमें application है, पहले आपका scalar multiplication करवाया है, पहले आपका subtraction करवाया है, तो आपको सभी चीज़ें आनी चाहिए, तब ही आप इसको solve कर सकते हो, अब हम next question देख लेते हैं, सरीके से, तो आप हमें जो question देया है, that is a equals to this matrix और b equals to this matrix, और हमें ये दे रखा है, 2a plus 3x is equals to 5b, a मतलब की matrix, b मतलब की ये वाली matrix, और हमें बोला गया है, find matrix x, x जो है वो एक matrix है, जो कि हमें नहीं पता है, वो हमें निकालनी है, तो अब हम वो कैसे निकालेंगे, तो simply एक equation दे रखी आपको, आपको a भी पता है, आपको b भी पता है, दोनों चीज़े आपको पता है, 5x scalar है, 3x scalar है, 2x scalar है, मतलब number है सब, तो आपको यहाँ से x निकालना है, तो आपको सब कुछ पता है, तो आप यहाँ से x कैसे निकालोगे, x को छोड़के यहाँ पे, बाकी सारी terms जो है, वो उस तरह आप ले जाओ, और x को यहाँ से solve कर लो, कैसे करेंगे, सबसे पहले क्या है, 3x है, एक साथ में, इसके साथ में क्या है, प्लस का 2a है, तो आप 2a को सबसे पहले इधर ले जाओ, तो यह कैसे रह जाएगा, 3x is equal to, 5b तो इधर ही था, तो यह इधर आगया, अब 2a यहाँ पे प्लस का था, इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, तो माइनस का 2a, हम 3x वाली term को यहाँ पे रखेंगे, क्योंकि हमें x ही निकालना है, जो पता है, उसको दूसरी तरह ले जाओ, जो नहीं पता, उसको इध ले जाओ, तो अभी 3 यहाँ पे क्या था, मल्टिप्लिकेशन में था, अब एक्वल्स रूखे इस साइड में, मल्टिक्लिकेशन में था, तो इक्वल्स रूखे उस साइड में जाती ही, डिवाइड में चले जाएगा, तो यह उजाएगा, 1 by 3 और यह वाली term, तो यहाँ तो आड़ा आएगा बी वालु यहां प्रइब कर देते हैं और कि तो हम सिंप्लिस में वैल्यू पॉट कर देते हैं ठीक है एक सिप Walter वन भाइट्री फाइफ बी माइनस का टू कि मुट्री कर देते हैं यह क्या हो जाएगा एक सिक्वल 2 1 by 3 तो ऐसी रहेगा अब क्या अगर 5 B है तो 5 को हम उस B मेट्रिक्स में मल्टिप्लाई कर रहे हैं तो यह क्या है Scalar Multiplication of Patrix by a Scalar तो हम Scalar को मल्टिप्लाई कर रहे हैं यानि 5 वो Scalar है अब B की जगा पर यह मेट्रिक्स रखनी है जो की है 2 माइनस 2 4 2 माइनस 5 और 1 सिम्पल आपको रखनी है मेट्रिक्स बीच में के आप माइनस का साइब यह रहा अब क्या है 2 को मल्टिप्लाई करना है ए मेट्रिक्स के साथ में ए मेट्रिक्स यह रही 8 0 4 माइनस 2 3 और 6 अब सिम्पल आपको रखनी है इन स्केलर को मल्टिप्लाई करना है दोनों मेट्रिक्स है तो सबसे पहले लिख जाते है 1 बाई 3 ऐसे 5 2 जा हो जाएगा 10 माइनस 10 20 10 माइनस का 25 और 5 इवाली मेट्रिक्स में होगे मल्टिप्लाई अ अब इस 2 को सबसे मल्टिप्लाई कर दो तो यह जाएगा 16 0 8 माइनस का 4 6 और 12 अब यह भी मल्टिप्लाई हो गया है अब सिम्पली आपके अगर हो इन दोनों मेट्रिक्स को माइनस कर दो सबसे वहले सब्ट्रैक्शन करेंगे अब सब्ट्रैक्शन कैसे होगा 1 बाइ 3 ऐसी रहेगा अब इने माइनस कर देते हैं एन माइनस 16 इस माइनस का 6 यह था 10 माइनस 10 माइनस 0 इस माइनस 10 20 माइनस 8 इस 12 10 और 4 इस 14 माइनस 25 और माइनस 6 इस माइनस का 31 5 माइनस 12 इस माइनस 7 अब जो 3 है ये डिवाइड में है तो जैसे जब हम multiply कर रहे थे किसी भी scalar को तो वो इन सबसे multiply हो रहा था तो अगर किसी चीज को हम divide कर रहे हैं इस matrix में तो वो इन सब नंबर से divide भी होगा तो अब हम इन सब नंबर से इस 3 को क्या करेंगे जैसे हम multiply कर रहे थे वैसे हम divide भी करेंगे अब इस multiply हो रहा था तो अब इससे divide होगा इस तरीके से इससे भी divide होगा इससे भी होगा इससे भी होगा और इससे भी होगा सब नंबर से जैसे हम multiply कर रहे थे वैसे हम divide भी करेंगे अब जो कट रहा है उसको काट दो जो नहीं कट और उसको ऐसे रहें दो जो जागा 3, 2, 6, 3, 4, 12 इसके अलावा कुछ नहीं कट रहा है तो इसमें जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस 2, माइनस का 10 by 3, 4, माइनस 31 by 3, 14 by 3 और माइनस का 7 by 3 यह है अंसर, तो इस तरीके से आप देख सकते हो, उस कोश्चन में हमने सबसे पहले स्केला मल्टिप्लिकेशन भी किया है, सब्ट्राक्शन भी किया है और जैसे multiplication किया है हार एक number के साथ में वैसे ही हमने division भी किया है यानि कि divide भी किया है सबको तो यह आपका answer आगया है इसके अंदर अब हम एक और question देख लेते हैं उससे आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा एक और question ले लेते हैं तो अब हमारे पास पहेंगे question है 2 into this matrix plus this matrix is equal to this matrix तो सबसे पहले आप देख सकते हो यह 2 इस matrix से multiplication में है तो 2 को सबसे पहले इस matrix में multiply करेंगे फिर इस matrix को उसमें add कर देंगे और वो matrix इसके equal है इसका मतलब यह है तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे हमें क्या दे रखे है दो variable दे रखे है x और y मतलब यह unknown है में x और y में नहीं बताए क्या है तो अब सबसे पहले हम इसमें multiplication कर देखे है इस 2 का तो 2 into this matrix तो यह जाएगा 2 into x 5, 7 और y minus 3 तो इसको multiply कर दे तो यह जाएगा 2 into x y तू जाएगा 10 7 तू जाएगा 14 और यह जाएगा 2y minus 6 क्योंकि 2 into y minus 3 गहेंगे तो 2 सबसे multiply होगा तो यह जाएगा 2y minus 3 तू जाएगा 6 तो 2y minus 6 आएगा अब इस से plus कर रहे है इस matrix में तो यह जाएगा 3 minus 4 1, 2 इस equal to यह वाली matrix 7, 6, 15 और 14 अब आपको simply क्या करना है यहाँ से x निकालना है और यहाँ से y निकालना है तो आप इन दोनों को equate कर दो क्योंकि यह दोनों क्या equal है matrix इस तरीके से तो आप यहाँ पे जो number लिखे होगे है इनको इस से equate करोगे और जो यहाँ पे लिखे होगे है उसको इस वाले से equate करोगे ऐसे करोगे देखो यह है 2x plus 3 अब इसको एक्वेट करो इससे यहां भी गहा लिखाता 7 तो यह जाएगा 2x plus 3 is equal to 7 अब यह वाले term देखो 2y minus का 4 2y minus 4 is equal to 14 तो यह जाएगा equal to 14 के है अब यहां से आपको x की value निकाल ले हैं और y की निकाल ले हैं तो simply solve कर दोसको यह हो जाएगा 3 रद का plus में उदर जाके उजाएगा minus में तो यह जाएगा 7 minus 3 is equal to 4 2x आगया 4 तो x की आगया 4 by 2 that is equal to 2 अब यहां से अब y की value निकाल दो यह minus का 4 था उदर जाके क्या हो जाएगा plus का 4 तो 14 plus 4 क्या हो जाता है 18 तो यह जाएगा 18 y यहां से निकालना है तो यह जाएगा 18 divided by 2 which is equal to 9 तो इस question में हमें x और y निकालने थे क्योंकि यह ही हमारे पास क्या थे unknown थे तो x जो है वो है 2 y जो है 9 तो इस तरीके से आप देख सकते हो सब कुछ आपको बता दिया है इसमें आप scalar किस तरीके से multiply करोगे किस तरीके से equations को solve करोगे किस तरीके से plus minus करना है तो यह था पूरा complete about scalar multiplication of a matrix तो इस तरीके से आप multiply कर सकते हैं thanks for watching this video मुझे उमीद है आप कोई वीडियो पसंद आई होगी तो please वीडियो को like कर दे अपने friends के साथ में इस वीडियो को share कर दे और मेरे चैनल को subscribe करना ना भोले thank you